नमस्कार, cgnewsplus24 में आपका स्वागत है, सबकी बात सच के साथ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर।
एमवीए की बैठक में सीट बंटवारे पर सहमति बनी, सबसे ज्यादा सीटों पर लड़ेगी कांग्रेस, घोषणा आज। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में अब एक महीने से भी कम का समय शेष रह गया है, जिसको लेकर राजनीतिक पार्टियों के बीच गर्माहट तेज है। वहीं दूसरी ओर महाविकास अघाड़ी के बीच चार घंटे से ज्यादा समय तक चली मैराथन मंथन के बाद सीट बंटवारा करीब करीब तय हो गया। मंगलवार की रात शिवसेना यूबीटी के नेता संजय राउत ने इसकी घोषणा करते हुए कहा कि बुधवार को कांग्रेस, एनसीपी शरद पवार और शिवसेना यूबीटी के शीर्ष नेता मीडिया के सामने सीट बंटवारे की जानकारी देंगे। यूबीटी शिवसेना नेता संजय राउत ने बैठक में सीट बंटवारे को लेकर हुई बातचीत के बारे में कहा कि तीनों दलों के बीच सीट बंटवारे को लेकर यह आखिरी बैठक थी और इसके बाद इस मुद्दे पर अब और कोई बैठक नहीं होगी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और शिवसेना के बीच सीटों के बंटवारे पर पेंच फंसा था, जिसके कारण तीनों दल अपने उम्मीदवारों की सूची नहीं घोषित कर पा रहे थे, लेकिन आज की बैठक में सभी सीटों पर विचार हो गया है। महाराष्ट्र चुनाव के लिए हुई बैठक के बाद सूत्रों ने बताया कि राज्य में कांग्रेस सबसे अधिक सीटों पर चुनाव लड़ेगी। बंटवारे में सबसे कम सीटें शरद पवार की पार्टी को मिलेगी। शिवसेना यूबीटी को मुंबई में सबसे अधिक सीटें लड़ने को मिलेगी। इसके साथ ही सूत्रों ने आगे बताया कि कांग्रेस 103 से 108 सीटों, जबकि शिवसेना यूबीटी 90 से पंचानवे सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। वहीं राकांपा शरद पवार को 80 से 85 सीटें देने पर सहमति बनी है। सपा और आम आदमी पार्टी जैसे अन्य सहयोगियों को 10 से कम सीटों में निपटाया जाएगा। महाराष्ट्र विधानसभा में 288 सीटें हैं। चुनाव में अब एक महीने से भी कम का समय शेष रह गया है और इसके बावजूद महाविकास अघाड़ी में सीटों का बंटवारा नहीं हो पाने को लेकर सत्तारूढ़ महायुति के नेता लगातार इस पर तंज कस रहे थे। हालांकि भाजपा, शिवसेना, शिंदे, राकांपा, अजीत के बीच सीटों का बंटवारा पहले ही हो गया है और ये दल इसके अनुरूप अपने उम्मीदवारों की सूची भी जारी कर रहे हैं। इस गठबंधन में सबसे अधिक सीटों पर भाजपा चुनाव लड़ रही है। बता दें कि महाराष्ट्र में 288 विधानसभा सीटों पर 20 नवंबर को मतदान और 23 नवंबर को मतगणना होनी है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए cgnewsplus24।